नमस्कार 1124 देख रहा है आप और मैं हूँ आपके साथ आन्या सिंग छाट पूजा के अफसर पूर रेलवे ने भागलपूर से अनन्द बिहार के बीच यात्रा करने वाले यात्री उनकों सुन्धा को ध्यान में रखते वे पिशियस ट्रेनी चलाने का रंड़े ले लिया है यह जानकारी पूर रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अभिकारी CPRO कौश्रक मित्रा ने दी है उन्होंने बताया कि भागलपूर और अनन्द बिहार के बीच दो नई स्पेशल ट्रेनों का संचारेंग किया जाएगा ताकि पर्व के तुरान बढ़ी हुई भीर को संभारा जा सके आपको पता दे कि कोश्रक मित्रा ने यहीं बताया है कि त्रेन संख्या शूने चार शूने चार शूने अनन्द बिहार भागलपूर स्पेशल दो नवंबर को सुबह की साढ़े जयारा बज़े आनन्द बिहार से तुस्तान करेगी और अगले दिन सुबह 11-14 बज़े भागलपूर पहुंचेगी यह निने रेलवेनी तेवहार के मौसम में व्यातियों की भारी भीड को और उनकी यात्रा को सुविधा जनब बुराने के लिया है उन्होंने काया कि परतेहार के दुरान व्यातियों के संख्या में भारी वृध्धी को ध्यान बदखते वे हमने अनंद बिहार से भागलपूर और भागरपूर से आनंद बिहार के बीच स्पेशल ट्रेंड चलने की योजडना की ताकि यात्तियों को कोको को इस्विधा न हो भागलपूर पार बागरपूर आनंद बिहार स्पेशल ट्रेन तीन नवंबर को दोपहर धाई बजे भागरपूर से रवाना होगी और अगले दिन दोपहर धाई बजे आनंद बिहार पहुचेगी इस ट्रेन का मार्ग कई महतपूर्ल स्टेशनों से होकर गुज़ड़ेगा इनमें से सुल्ता बागरपूर आनंद बिहार एक तरफा स्पेशल ट्रेन दोनवंबर को सुबह साड़े छे बजे भागरपूर से पस्थान करेगी और अगले दिन सुबह साड़े छे बजे आनंद बिहार पहुचेगी इस ट्रेन का भी मार्ग वही रहेगा दुसमें सुल्तानगन पंड़े दिन दयलुपाद्धाय प्रयागराज और कानपूस चेंट्र जैसे प्रमुक स्टेशन शाह मिलूंगे रेलेवे ने छोड़ पर के दुरान यात्रा करने वाले यार्तियों के स्ट्रक्षा और सुविधा को सर्वोज जिर पात मिक्त्या दी है CPIRO कौशिक मित्रा ने बताया कि तवहारों के मौसम में बड़ी संख्या में यात्रियों के रेले स्ट्रक्षा पर जुटने के संभावना को देखते वे रेले स्ट्रक्षा बल आर्पीएफ ने स्ट्रक्षा के कड़े तजाम किये हैं प्लैट्फरॉम, फुट ओवर ब्रीज और स्टेशनों पर अतरिक्त आर्पीएफ कर्मियों की देनाती की गई है ताकि यात्यों की स्ट्रक्षा सुनिश्चित की जा सके इसके लावा यात्यों को भीट प्रबंधन में मदद करने और जुरुत मन लोगों को सहायता प्रदान करने के लिए रेलवे के व्यवसाइक और अन्य करमचारियों को भी सक्रिय किया गया है पर याकमदादे की रेलवे का प्रयास या सुन्शित करना है कि हर यात्री सुरक्षिक और अरामदायक यात्रा कर सके खासकर तवहारों के दुरान जब भीर समाने दिनों की तूलना में कई अधीक होती है पर कि दुरान इन विश्वेस ट्रेनों के संचालन से ना केवल यातायात प्रबंदन असान होगा बलकि लोग बिना किसी परशानी के अपने गंतव्य तक पहुँच चकेंगे रेलवे ने याद्रियों को सुझाव दिया है कि वे समय से पहले स्टेशन पहुचे और रेलवे के नदेशों का पालन करें ताकि किसी तरह की अववस्था ना हो तो फिलाल के लिए पुचुत नहीं ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते हैं 124 धन्यवाद